हाँ नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल में। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे DAY BOOK CLOSE की जाए और MONTH BOOK CLOSE की जाए और बैंक रिकॉग्निशन किया जाए और YEARLY BOOK कैसे क्लोज की जाए। तो इसकी पूरी डिटेल डिटेल आपको बताने जा रहा हूँ, तो आप ध्यान से देखिएगा और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपको इस तरह से नीचे मेरे वीडियो के नीचे इस तरह से दिखेगा online panchayat, यहाँ सब्सक्राइब की बटन, इस सब्सक्राइब की बटन को जरूर क्लिक कीजिए, क्योंकि इस बटन पर क्लिक जरूर कीजिए क्योंकि ये निःशुल्क है और इससे आपको मेरे प्रत्येक नए वीडियो की जानकारी मिलती रहेगी। तो आप ये सब्सक्राइब बटन जो दिख रही है, आप इस पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा, जिससे आपको आगे भी इसी तरह नए नए जो भी सॉफ्टवेयर आ रहे हैं उसकी जानकारी मिलती रहेगी। तो दोस्तों, अब हम देखने जा रहे हैं कि हम आ, हमें किस तरह से DAY BOOK CLOSE करना है और MONTH BOOK CLOSE करना है, yearly cash book, yearly book close करना है और बैंक रिकॉग्निशन कैसे क्लोज करना है। तो सबसे पहले हम आते हैं यहाँ लॉगिन पर। हम लॉगिन यहाँ करेंगे। आप सभी को पता है कि हमारे पास तीन लॉगिन है, एडीएम लॉगिन, मेकर लॉगिन और चेकर लॉगिन। तो यहाँ हम एडीएम एडमिन लॉगिन से लॉगिन करेंगे। ये मैं एडमिन लॉगिन से लॉगिन करने जा रहा हूँ। यहाँ जैसे मैंने लॉगिन किया तो हमें यहाँ जाना है पीरियड एंड प्रोसीजर पर। ये अब हम क्लिक करेंगे पीरियड एंड प्रोसीजर्स पर, तो इसमें जैसे लिखा जाएगा क्लोजिंग ऑफ बुक्स, ये आप देख रहे हैं बिल्कुल साफ साफ। इसके बाद इसके नीचे लिखा हुआ आ रहा है close day book, close month book, close year book. तो हम सबसे पहले CLOSE DAY BOOK पर क्लिक करते हैं। ये देखिए, मैंने जैसे ही CLOSE DAY BOOK पर क्लिक किया, यहाँ लिखा हुआ आ रहा है फाइनेंशियल ईयर और DAY BOOK तेरह पाँच दो हज़ार बीस। फिर किस DAY BOOK को क्लोज करना है तो चौदह पाँच दो हज़ार बीस। ये प्रत्येक दिन की अलग अलग होती है, एक एक दिन की है तेरह पाँच दो हज़ार बीस से चौदह पाँच दो हज़ार बीस तक। तो ये करी। इसके बाद मैं यहाँ जो ग्रीन कलर में दिख रहा है CLOSE DAY BOOK, इस पर क्लिक करूँगा। ये देखिए, मैंने क्लिक करी CLOSE DAY BOOK. जैसे ही CLOSE DAY BOOK क्लिक करी तो यहाँ लिखा हुआ आ रहा है DAY BOOK ऑफ चौदह पाँच दो हज़ार बीस हैज बीन क्लोज्ड सक्सेसफुली। अब हमें ओके पर क्लिक करना है।
अब हम जाएँगे पीरियड एंड प्रोसीजर्स पर। यहाँ आपको फिर दिख रहा है क्लोजिंग ऑफ़ बुक्स, इस पर क्लिक किया तो अब हम जाएँगे CLOSE MONTH BOOK. अभी हमने CLOSE DAY BOOK पर क्लिक किया था, अब हम क्लिक करेंगे CLOSE MONTH BOOK. तो देखिए यहाँ CLOSE MONTH BOOK में आ रहा है लास्ट MONTH BOOK close अप्रैल 2020 और नीचे लिखा आ रहा है MONTH BOOK to be close, कौन सी MONTH BOOK close करना है तो मई 2020। तो अभी आप ये ध्यान रखिएगा हमने केवल एक दिन की ही डे बुक क्लोज करी थी, 14 मई, मई से 15 मई तक की या 13 मई से 14 मई तक की। अब देखिए जैसे ही हमने क्लोज मंथली बुक पे क्लिक किया, ये देखिए मैंने क्लोज मंथली बुक पे क्लिक किया तो यहाँ आप सामने देख रहे होंगे कि ये बहुत सारी बुक्स डे बुक जो हमने क्लोज नहीं की थी, यहाँ लिखा हुआ आ रहा है अनक्लोज्ड डेट्स, जो हमने डे बुक क्लोज नहीं की थी वो यहाँ सामने आपको दिख रही है कि अब यदि आप MONTH BOOK close करेंगे तो ये डे बुक अपने आप ही क्लोज्ड हो जाएँगी। तो यदि आपने इन दिनों में कुछ काम नहीं किए हैं तो आप सीधे क्लोज मंथली बुक कर सकते हैं। ये देखिए CLOSE MONTH BOOK पे जैसे क्लिक कर सकते हैं, जिससे ये बाकी सारी डे बुक अपने आप ही क्लोज हो जाएँगे, हमें अलग अलग डे बुक क्लोज नहीं करना पड़ेगा। ये देखिए यहाँ लिखा रहा है day book of selected dates will be closed, would you like to proceed. वो बोल रहा है कि इस, इतने दिन की डे बुक अपने आप क्लोज्ड हो जाएँगी, क्या आप आगे बढ़ाना चाहते हैं? तो हम क्लिक करते हैं ओके पर। जैसे ही हमने ओके पे क्लिक किया तो यहाँ देखिए आप सामने स्क्रीन आने वाली है। ये देखिए यहाँ ये स्क्रीन इसलिए आ गई है मैसेज फ्यूचर MONTH बुकन, मतलब हमारी ये MONTH BOOK close हो चुकी है। अब यहाँ हमारी फ्यूचर MONTH BOOK ही क्लोज होगी, क्योंकि यहाँ ये वाली हमने मंथ की मई मंथ की मई मंथ की MONTH BOOK close कर दी है। अब हम यहाँ ये देख लिया आप मैसेज दिख रहा है। अब हम यहाँ ओके पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमने यहाँ पीरियड एंड प्रोसीजर्स पे क्लिक किया था तो यहाँ लिखा रहा था क्लोजिंग ऑफ बुक्स। इस पे जैसे ही क्लिक किया था तो यहाँ लिखा रहा था close day book, close month book, close year book. तो आपने ये यहाँ बिल्कुल देख, अच्छे से देखा है CLOSE DAY BOOK हम एक एक दिन की डे बुक क्लोज कर सकते हैं। यदि हमने कुछ दिनों में काम नहीं किया तो हमने सीधे CLOSE MONTH BOOK पे क्लिक किया। CLOSE MONTH BOOK पे जैसे ही क्लिक किया तो जितनी डे बुक हमने क्लोज नहीं की थी, सॉफ्टवेयर ने हमसे पूछा कि क्या जितनी डे बुक आपने क्लोज नहीं की है वह भी आप डे, डे बुक क्लोज करना चाहते हैं, तो हमने हाँ क्लिक किया तो हमारी MONTH BOOK अप्रैल से मई तक की क्लोज हुई। उसी के साथ जो डे बुक हमने क्लोज नहीं की थी वो भी क्लोज हो, हो गई। तो ये सबसे सरल तरीका है, यदि हमने कुछ दिनों में काम नहीं किया तो हम सीधे MONTH BOOK close कर सकते हैं, तो ये ऑटोमेटिकली डे बुक क्लोज्ड हो जाएँगी। अब हम सीखने आ रहे हैं CLOSE YEAR BOOK. अब CLOSE YEAR BOOK से मतलब है फाइनेंशियल ईयर से। जैसे अभी फाइनेंशियल ईयर हमारा 2019-20 खत्म हुआ है, समाप्त हुआ है, तो हम CLOSE YEAR BOOK पे क्लिक करेंगे। तो CLOSE YEAR BOOK भी आपको दोस्तों बिल्कुल सिंपल, जैसे हमने MONTH BOOK क्लोज करी, इसी प्रकार जैसे हम CLOSE YEAR BOOK पे करेंगे तो वहाँ लिखा आएगा कि अप्रैल 2019 से मार्च 2020 तक आपको आ, मतलब YEAR BOOK क्लोज करना है। हम जैसे ही YEAR BOOK क्लोज पे क्लिक करेंगे तो वो जो मंथ हमने कुछ यदि क्लोज नहीं किए होंगे तो वो, वो बता देगा कि आपने ये MONTH BOOK क्लोज नहीं किए तो ये ऑटोमेटिकली क्लोज होंगे। कि आप कंटिन्यू रखना चाहते हैं तो हम ओके पे क्लिक कर देंगे। तो इस तरह से हमारी YEAR BOOK भी क्लोज हो जाएगी। तो इसमें आप बिल्कुल सिंपल समझिए, जैसे ही क्लोज, जैसे हम CLOSE DAY BOOK करते हैं, CLOSE MONTH BOOK करते हैं, वैसे ही पूरी प्रोसेस CLOSE YEAR BOOK की भी है। अब चूंकि मैंने YEAR BOOK क्लोज कर चुका हूं मैं, इसलिए यहाँ मैं यदि क्लिक करूंगा तो यहाँ देखिए आप सामने क्या आता है, ये सामने आ गया close March MONTH BOOK to close your YEARLY BOOK। ये मार्च मंथ अब अगले साल की बोल रहा है, चूंकि मैंने इस साल की 2019-20 की YEARLY BOOK क्लोज कर दी है, तो अब ये यहाँ लिखा रहा है close March MONTH BOOK to close your YEARLY BOOK। ये अगले साल की होने लगा है, इसलिए मैं यहाँ सिर्फ ओके क्लोज क्लिक कर देता हूँ। हाँ तो दोस्तों ये मैंने आपको बता दिया कि कैसे क्लोज बुक करना है, CLOSE DAY BOOK करना है, CLOSE MONTH BOOK करना है और CLOSE YEARLY BOOK करना है। अब आप मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर करिए। आपको इस तरह से आइकन दिखेगा, online panchayat मेरे चैनल का नाम है। यहाँ सब्सक्राइब के बटन दिखेगी, आप इस पर जरूर क्लिक करें। ये पूरी तरह से निःशुल्क है, इससे आपको मेरी प्रत्येक नए वीडियो की जानकारी मिलती रहेगी। अब दोस्तों हम सीखने जा रहे हैं, ये आपने देख लिया। अब आपको आपके सामने दिक्कत आएगी कि हम बैंक का जो रिकॉग्निशन है वो कैसे क्लोज करें। अब चूंकि आप देख रहे हैं कि इस EGRAMSWARAJ पोर्टल पर अभी बैंक रिकॉग्निशन का ऑप्शन नहीं आया है। आप किसी भी ऑप्शन पे क्लिक करके देखेंगे बैंक रिकॉग्निशन का ऑप्शन आपको नहीं दिखेगा, पीरियड एंड प्रोसीजर्स पे भी नहीं दिखेगा। तो अब आपको यदि पेमेंट करना है तो पेमेंट के लिए आपको पता है कि सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, बैंक रिकॉग्निशन क्लोज करना पड़ेगा हर मंथ का। यदि नहीं करेंगे तो हम payment-voucher भी नहीं बना पाएंगे। देखिए मैं एक आपको दिखाता हूँ, जैसे मान लीजिए आप ये देखिए, यदि अब आप ये DAY BOOK क्लोज करेंगे तो देखिए सामने क्या मैसेज आने वाला है। यहाँ सामने मैसेज आएगा bank recognition of May month for the following account number, bank जो हमारा खाता है पंचायत का should be freezed before close day book। तो हमको bank recognition of the May month the following account number bank account ये लिखा है should be freeze, हमें फ्रीज्ड करना पड़ेगा। तो इसके लिए हमें क्या प्रोसेस करनी पड़ेगी वो हम देखते हैं।
तो दोस्तों आपने देखा कि अब आपकी बैंक रिकॉग्निशन जैसे ही आपका फ्रीज नहीं हो पा रहा है तो आप आगे की डे बुक भी क्लोज नहीं कर पा रहे हैं। अब जब आगे की डे बुक ही क्लोज नहीं होगी तो हमारा payment-voucher भी क्रिएट नहीं हो पाएगा। तो आप देखिए, जैसे मैंने बताया कि EGRAMSWARAJAADHAR पोर्टल पर यहाँ कहीं भी अभी ऑप्शन इन्होंने बैंक रिकॉग्निशन का नहीं जोड़ा है। किसी भी ऑप्शन पर आप क्लिक कर लेंगे तो यहाँ बैंक रिकॉग्निशन का ऑप्शन नहीं आएगा। तो इसलिए मैं आपको बहुत ही सरल प्रोसेस बता रहा हूँ अभी फिलहाल काम करने के लिए। बाद में ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट हो, होगा ही कि ई ग्राम स्वराज में भी बैंक रिकॉग्निशन का ऑप्शन आएगा और हम यहीं से आराम से बैंक रिकॉग्निशन को फ्रीज कर सकेंगे। तो अभी सबसे अच्छा मैं आपको तरीका बताता हूँ। आप क्या करिए, ये पोर्टल ओपन होने रहने दीजिए। आप अपने पुराने पोर्टल, आपको याद है Priya software Panchayati Raj institution accounting software, ये पोर्टल पे अभी तक हम काम करते थे, तो आप ये वाला एडमिन लॉगिन से ओपन कर लीजिए। ये भी हम तीनों लॉगिन से ओपन करते थे, एडमिन, मे, मेकर और चेकर लॉगिन से। तो इस सॉफ्टवेयर को आप एडमिन लॉगिन से ओपन कर लीजिए। तो देखिए आप बहुत ही सरलता होगी। अब आप यहाँ जाएंगे, ट्रांजेक्शन पर क्लिक करेंगे, आप ये सारे ऑप्शन दिख रहे हैं, तो आप इसमें ट्रांजेक्शन पे क्लिक करेंगे। एडमिन लॉगिन से ही लॉगिन करना है। यहाँ पर भी, यहाँ पर गए हम और देखिए ये तीसरा ऑप्शन आ गया, bank treasury post office recognition, ठीक है। तो ये आप बिल्कुल साफ साफ देख लीजिए, आपको बैंक रिकॉग्निशन यहाँ से ऐड करना है। तो ये मैं ऐड पे क्लिक करूंगा। ये देखिए मैंने ऐड पर क्लिक किया, जैसे ही मैंने ऐड पे क्लिक किया देखिए यहाँ आ गया option financial year 2021 2021 account type. हमारे पास चूंकि बैंक अकाउंट ही रहता है पंचायत का, बैंक अकाउंट पे क्लिक किया। इसके बाद आपको पूरी प्रोसेस पता ही है, बैंक नेम आ जाएगा, यहाँ आपकी पंचायत का जो भी खाता है, ब्रांच नेम आ जाएगा, जो भी ब्रांच में आपका खाता है। इसके बाद जैसे ही आपकी पूरी चीजें आएंगी, क्योंकि मैं आपको यहाँ सिंपली बता देता हूँ, क्योंकि मैं बैंक रिकॉग्निशन माह मई का क्लोज कर चुका हूँ, इसलिए मैं आपको बता देता हूँ। इसके बाद क्या आएगा, जैसे ही आप ये सब सेलेक्ट करेंगे, आप पहले भी कर चुके होंगे, जैसे ही आप ये सेलेक्ट करेंगे तो आपके सामने स्क्रीन आ जाएगी कि इस, इसमें इतना बैलेंस था। इसके बाद यदि कोई बैंक ने चार्ज लिया है तो वो चार्ज आपको यहाँ लिखना है। यदि आपके पंचायत के खाते में कोई ब्याज ब्याज आया है, इंटरेस्ट आया है, तो उसको यहाँ लिखना है। और सबसे आखिरी में इनको टोटल करके लिखना है। तो जो बैंक ने चार्ज लगाया है वो तो माइनस होना है, और जो हमको इंटरेस्ट मिला ब्याज वो हमारा प्लस होना है। तो इन सबको करके यहाँ नीचे टोटल में लिखना है। और फिर उसको हम जैसे ही आगे बढ़ाएंगे तो फिर उसमें ऑप्शन आएगा फ्रीज करने का। तो आप सीधे फ्रीज पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप फ्रीज पर क्लिक करेंगे तो आपका bank recognition of May month, या आपका यदि आपने मार्च का क्लोज नहीं किया तो मार्च, अप्रैल का तो अप्रैल आ जाएगा, मई का तो मई आ जाएगा और ये सब बैंक रिकॉग्निशन आपका क्लोज हो जाएगा। जैसे ही बैंक रिकॉग्निशन क्लोज होता है आप फिर से EGRAMSWARAJAADHAR पोर्टल पर आ जाएँगे। तो देखिए मैं एक, यहाँ एक आध ऑप्शन और अभी जो जो चल रहा है, देखिए चूंकि मैं यहाँ बैंक रिकॉग्निशन क्लोज कर चुका हूँ तो देखिए मेरे सामने क्या ऑप्शन आएगा। ये मेरे अकाउंट नंबर यहाँ तक आ गया, यहाँ तक आप सभी को पता ही है। ये देखिए मेरे मेरे इसमें लिखा गया please close the month book of June before recognition the accounts. अब जून, चूंकि अभी जून तो चल रहा है तो अभी मैं MONTH BOOK जून की क्लोज नहीं कर सकता हूँ, तो इसलिए मैंने ये ओके लिख दिया। तो आपको मैंने प्रोसेस समझा दी है कि आपको जो बैंक रिकॉग्निशन है ये हमारे प्रिया सॉफ्टवेयर, पुराना जो सॉफ्टवेयर है प्रिया सॉफ्टवेयर, इसी से करना है। बाकी सारी चीजें केवल एक ही चीज, ये, ये बैंक रिकॉग्निशन वाली ही चीज यहाँ से करना है प्रिया सॉफ्टवेयर से, बाकी सारी चीजें EGRAMSWARAJAADHAR पोर्टल से ही होंगी। तो मैंने यहाँ ओके क्लिक कर दिया। मैं वापस अपने EGRAMSWARAJAADHAR पोर्टल पर आ जाता हूँ। तो देखिए जैसे ही मैं इस पोर्टल पर आया तो आपको फिर से वही स्क्रीन दिखने लगी। अब मैं यहाँ जैसे ही पीरियड एंड प्रोसीजर पे जाऊंगा और क्लोजिंग ऑफ बुक्स, तो CLOSE DAY BOOK जैसे ही करूंगा तो अब हो जाएगी। अब देखिए CLOSE DAY BOOK हो जाएगी क्योंकि मेरा, अ, मेरी अ, पुरानी CLOSE DAY BOOK भी क्लोज हो चुकी है, MONTH BOOK भी क्लोज हो चुकी है, ईयरली कैश बुक भी क्लोज हो चुकी है और बैंक रिकॉग्निशन भी क्लोज हो चुका है। तो अब मैं फाइनेंशियल ईयर की अब जून माह की DAY BOOK क्लोज कर चुका कर सकता हूँ। ये दो छः से तीन छः जून तक करना है, तो मैं यहाँ CLOSE DAY BOOK पे क्लिक करता हूँ तो मेरी DAY BOOK क्लोज हो जाएगी। ये देखिए आप बिल्कुल सामने स्क्रीन पर आने वाला है ऑप्शन DAY BOOK ऑफ तीन छः दो हज़ार बीस हैज बीन क्लोज्ड सक्सेसफुली। ये मैसेज आप बिल्कुल साफ साफ देख रहे हैं, ये आ, आ चुका है। अब हमारी जैसे ही क्लोज सारी बुकें बुक्स क्लोज हो, होने लगी हैं, DAY BOOK ये सभी, तो अब हम आराम से payment-voucher क्रिएट कर सकते हैं और पेमेंट हम एजेंसी या जिसको भी हमें करना है हम आराम से कर सकते हैं। तो दोस्तों आप बिल्कुल बताइएगा आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। अच्छा लगा तो आप लाइक जरूर करिए और आप मेरा वीडियो सब्सक्राइब जरूर करिए। और आपके जनपद जिले में जितने भी आपके आप सभी रोजगार सहायक बंधुओं, सभी पंचायत सचिव बंधुओं से मेरा आग्रह है कि जितने भी लोग आपसे जुड़े हुए हैं आप सभी में वीडियो शेयर करें और सभी से बोलें कि मेरा वीडियो सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आप सभी को और भी नए नए सॉफ्टवेयर की तुरंत जानकारी मिलती रहे। ये आप सभी को पता है कि इस तरह से मेरा चैनल दिखता है online panchayat, यहाँ सब्सक्राइब बटन दिखती है, सब्सक्राइब पर।